आज जब मैं अपने पहाड़ वापस आया, मैंने अपनी जिन्दगी का सबसे सुकून का समय पिताया सुवई से एक उत्राखन का पर्व है, जब भी बसंत रुदू आती है हमारी, तो यहाँ पे छुटी बच्चे खो गये हैं वो दिन, खो रहे हैं वो दिहार, जब से हमारे सर में, सहरो का सूर हुआ है हई गाईS मेरे नाम मांचुушка है, मैं आपकी के तरग एक सिंपलाईटी का है, जो फूल टाइंब जोप के साथ साथ ठावल कर रहा है तो फलाल आज मैं हूँ अल्मोडा में यह मेरा चौथा दिन है और मैं स्टे कर रहा हूँ सुगून होमिस्टे में तो अब फिलाल हम ब्रेकवास्ट कर लेते हैं ब्रेकवास्ट करने के बाद हम दोलासरम की तरफ जाएंगे और वहां जाके आपको पता लगेगा कि क्या-kya चीज़े हैं वहां पर देखने लाएक और क्या-kya detailing आपको सारी बताई बताई जाएगी ब्रेकवास्ट वगेरा करके अभी मैं सीधे गाडी में बैढ़ गया हूं दोलासरम के लिए तो जो दोलासरम है सुकून होमिस्टे से एप्रॉक्स 10 किलोमेटर है जो की अदा हिंटा यहां से लगेगा आने जाने में एक साइड में आदा हिंटा तो अभी फिलाल में यहां अच्छा वहीं पर आपका घर है तो डोलासरम में मतलब कौन लोग आता है मतलब कौन लोग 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 अब रुखने के भी वैस्ता होती ना असरम में अच्छा ऑनलाइन उनकी साइट से उनकी साइट से जालो बढ़ी होगे डूल आसरम की साइट होगी ना कोई जे आपना बेक साइट देदेंगे आपको वहां चे आपको पूदे देंगे और एक वहां पर स्रीयंत्र भी तो नेपाल का सब्सक्राइब करें यहां पर पार्गें की वैस्ता है पूरी प्रॉपर तो हमने गाड़ी यहां पर लगा दिया तो यह है यहां पर में गेट आपको देखने को मिलेगी बहुत ही भव्य है जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं काफी उची है और साथ ही साथ मैं ही पर राइट हैंड साइड में आपका अगर आपको कोई भी रेस्ट्रेशन कराना है या कोई भी अपना डोनेशन देना है भेट पात्र देनी है तो आ एक जवाने में जब धर्ती छोड़के चले गई थी वैखुंड तो विष्णु भगवान और ब्रह्मदेव ने उनको वापिस बुलाने के लिए श्रीयंत्र की रचना की थी तो ये श्रीयंत्र जो है कहते हैं कि जहां भी श्रीयंत्र होता है महालक्षमी और विष्णु जाती है एक गुरुकुल है जहां पर फ्री ऑफकॉस शिक्षा दी जाती है बच्चों को अगर आप चाहे तो अपने बच्चों का एडमेशन हां करवा सकते हैं और साथी साथ में यह वह गेट है जहां से अंदर आपको विडियोग्राफी के लिए अलाउड नहीं है तो हो और एक अध्यात्मिक की पावर जो होती है उसे महसूस कर सको अगर आपके हाथ में मॉबाइल हो तो लोग फोन वगया से सेल्फी वगया लग जाते हैं यह वह स्रीयंत्र का मंदिर जो इसके अंदर ही वह स्रीयंत्र रखा हुआ है जो कि विश्व का सबसे भारी और सबस यहां बहुत बड़ी एक लाइबरेरी है वहां पर अगर आपको बुक्स पढ़ने का सौक है तो यहां आके आप बुक्स भी पढ़ सकते हो अब चाहो तो श्रीयंत्र की पूजा में बैठ सकते हो यह सारी चीजा अवेलेबल हैं बट उसके लिए आपको ऑन-लाइन बुकिं और काभी ऑफ रोड रोड तो तो तीर न पर मंदीर है कामारी मंदिर इस मंंदिर की विसेस्ता याएग कि इसमें गुफाएं अंदर जोंते है aunque कितना पर वंदिर यह तो शय बडराना है शदियोपराना है मुर्ति मुर्ति हम यह रहों ब ενærrici है और चलिए hope the पाने का खुंड़ी भी है जकिनता है अच्छा है यहां से कितना अंधर है ताधी पांच में चलो अब फिर आगे आगे तुम चलो हम पीछी पीछी चलते है पूरा ट्रेक करके यहां पहुच गया है कि मंदर का प्रांगण है वह सामने बंदिर है तो चली अंतर मंदर के आप ब्लाह्र के दिन मंधारा होता है तो काफी भीड रहती अव यहां पूजा पात् हुथी तभी लोग यहां पर आते हैं ऐसा कोई सारोजी जनिक मंदिर नहीं तो एक बात तो यह की ट्रैक बहुत अच्छा है सांती है एकदम पुरे रस्ते में थोड़ा सा अगर आते हो तो जूते फ्रोड़ा स्पोर्ट्स वाले या फिर अच्छे पकड़ वाले जूते लेकर आना को कि फिसनने का थोड़ा सा खत्रा देखने को लगा मुझे निए का जैसे यहां पर पुजाही लोग आते है न जाव बड़े साधु लोग आते हैंँ अबड़ जब कि शिद्धय परद्ट करते हैं शाilik तो शय लेटते हैं तो बाग यहां बढ़ करता है यहां पर आप पर्व में रोलीज गय सब्सक्राइन, और क्रसाद रे खर्षा, करता है। तो वह आहां गताए सुवेश साड़ बजह अच्छो अच्छो ओरता है और वा किशो नुश्चान करता है आप तो रात को बारे बजए आपको जार हो आपको मिल गया बाद, तो बाद क्या करेड़ा, आपको निखती अग्जा आपको कुछ निखाजगा, याप किस के खड़ पुजाबार कटे है तो इसमें से पानी ना धोकर तो उसके अंदर खुंड अच्छा अंदर बाने चालता है तो यह तो यह निकला फिर पानी यह नहीं अँगा अच्छा यह निकला अधर चलो जय हो पुझा पाट होती है नहीं जय हो जय हो तभी यहां कोई है नहीं यह यहागा पानी है अच्छा तो हम यह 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 यूज करते है ठीक ठीक इसे अंड़तर है जय मता दिय जय है जय हो मुझा ओज़े जय हो तो गाइस हमने दर्षन कर लिये हैं काफी शानती में रही यहां पर आके एक अलगी महौल है अंदर मंदिर में तो इतना पिंडर ओफ साइलेंस है आप पांच मेट बैठो गे नहों पर आपको बहुत ही अलग प्रकार का नुभा होगा तो आप अगर इधर की तरफ कभी आते हैं दो लासरम की तरफ तो इस मंदिर में ज़रूर आएं तो कैसी लगी आपको यह गुफा म मुझे कमेंट करें जरूर बताना तो अभी यहां से फिलाल में जाता हूं होमस्टे वाफिस और होमस्टे जा करते हैं फिर देखने साम का कैसी नहीं तो इस टाइम तो से गुडबाई तो सुकून होमस्टे तो मैं यहां बेसिकल दो दिन रुकने का प्लान था बड़ यहा काफी मज़ा आया यहां से जाने का मानी नहीं कर रहा था इसलिए दो दिन एक्स्टेंट कल गया था तो फिलाहल अभी मैं जा रहा हूं वापिस यहां से हल्दवानी तो यहां से चेक आउट अगेरा करके निकलते हैं हल्दवानी की तरो जिमी आपको लोग एक चीज और बतानी थी जिस प्रॉपिटी में रुगा जाना उसके उपर इनका एक और है यह बेसिकली उस्ती भी मुझे जादा बैटल लग रहा है अगर आपको छोड़ासा पुरानी वाइफ सीए तो नीच वाली सही है अकर मेया वाला वाइफ सीए इसे बड़ा जबरतस बनाया हुआ है उन्होंने पूरा पत्तर बनाया वा अंदर अधान फैमली परपास नहीं है सोफासेट भी रखावा इधर और बैड ना पूरा उसका पत्तर का बैड बनाया हुआ है इसके ना समान रखने की भी जगह है बहुत ही इक नंबर और दो ब वाष्रूम में बहुत जादा इस्पेस है बहुत बदा वास मनाया होगा है तो यह यह भी है वो है यह वाला एंग दिखो ने तो जैसे स्टाइल में बनाया होगा है धोड़ा सा इसमें हलका सा टाच अलग दिया हो और बाकी तो यह है बस अब बाई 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 बोल दो इनको और आपके बच्चों के जूलने के लिए छोटा सा जूले भी यहां पर अवेलेबल हैं दो ना छोटे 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 इस तरह से बहते हैं, सो इस तरह से अ अलमोडाया अब क्या ना नहीं जड़ोलेज़न धुर्टे पर परेमें यहां कि इसी बहाने दोबारा फिर से आना जोगा और आप लोगों को फिर सेमाशन के लिटेड़ या इस वीडियो से लेट आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं बागी इस home stay के बारे में कुछ भी जानना है तो मैं phone number उनका जो owner है उनका description में डाल दूँगा आप उनसे directly phone करके book भी करा सकते हैं और availability वगरा जान सकते हैं बागी कैसे लगी आपको वीडियो जरूर मुझे comment करके बताना अगर पसंद आई तो वीडियो को like करना मत भूला अगर मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को subscribe करना मत भूला thank you so much for watching see you soon और share भी कर देना यार दोस्तों के साथ almoda वालो कुछ तो दिखाव भाई यार यार